समस्कार दोस्तों, Easy GST for You में आपका बहुत-बहुत स्वाधत है आज मैं आप सब के लिए एक ऐसी चीज लाया हूँ जिसकी request काफी टाइम से मेरे पास आचुकी थी मेल्स पे हो या कमेंट्स पे हो कि एक ऐसा course जो online students या people या accountants कर सकते हैं और उससे benefit ले सकते हैं तो देखते हैं दोस्तों कि वो course कौन सा है हम लोग आज क्या launch करने जा रहे है इस इंट्रोलक्शन टू 15 डेस GST course और वो course कैसे होगा? e-learning के माध्यम से होगा Learning Utilizing Electronic Technologies तो आज हम लोग इस वीडियो से समझने जा रहे हैं क्या है, इसका pattern कैसे रहेगा, इसका design कैसे रहेगा इसके contents क्या क्या रहेंगे और ये course करने के बाद आपको इसमें से क्या मिलेगा और कौन इसका benefit ले सकता है और इसमें से क्या सफल होने वाला है तो let's see कि क्या है इसमें First of all ये course हमने अभी क्यों declare किया तो आप सबको पता है कि कोरोना महामार के चलते हुए मान्या प्रधान मंत्री जी ने कल मतलब 24 मार्च 2020 को ये डिकलेर किया कि आज से 25 मार्च 2020 से 21 दिनों तक लॉकडाउन का सिनारियो रहने वाला है इसका मतलब कि आप आपके घर से बाहर निकल नहीं सकते हैं तो घर पे मुझे पता है दोस्तों कि आपने अलग-अलग तरीके ढूंड लिये होंगे कि जिसमें से आप आपका टाइम अच्छे से स्पेंड कर सको वो स्पेंडिंग ताइम विद फैमिली हो या या वाचिंग मुवीज हो रीडिंग बुक्स हो लिसनिंग तू मूजिक हो जिसके जो होबी है वो फॉलो डेफिनिटली करेगा लेकिन दोस्तों डेली फॉर फिफ्टीन देज इस पेंड सम टाइम यू विल डेफिनिटली बूस्ट अप यूर नॉलज अबाउट जीएस्ट तो इसमें क्या है कि प्रोड़क्टिव टाइम कैसे यूज कर सकते हैं य वोस पीपल कैन लर्न न्यू थिंग अबाउट जीएस्ट जो जिन्हों ने जीएस्ट थोड़ी थोड़ी पड़ी हुए है लेकिन उसमें काफी सारे मन में डाउट है तो वो डाउट्स वो लोग क्लियर कर सकते हैं यह कोर्स को करके और यह e-learning है दोस्तों आपको सिर्फ ब कि आगे जाके इसका कोर्स का डिजाइन कैसे रहेगा तो फर्स्ट अफ वाल पंधरा दिन के लिए डेली वन वीडियो विल बी रिलिस्ट बाइस ऑन आवर यूट्यू चैनल जो जैसे प्रेजेंटेशन यह दिख रहा है आपको समने वैसे प्रेजेंटेशन बेस्ट अप् कि practical examples and scenarios current जो चीजे है उसको discuss करके हम लोग concept को explain करेंगे और हिंदी में वीडियो होगे ताकि mass reach हो सके उससे तो यह रहेगा design of the course आपको इसके लिए क्या आपके पास होने की जरूरत है चीजे काफी simple है दोस्तो आपके पास सिर्फ दो चीजे होने की जरूरत है ऐसा कोई भी device जिस पे आप YouTube चला सकते हो क्योंकि यह जो course है वो हमारे YouTube चैनल पे से launch होने वाला है तो if you have a mobile, tablet, desktop या laptop at your homes I am sure that you must be definitely having that so उस पे आप लोग यह पूरा course देख सकते हो उसके साथ साथ आपको internet connection होने की बहुत जरूरत है और I am very sure that during this period of lockdown everyone must be having internet access so यह दो mandatory है इसके साथ हम लोग ऐसे भी recommend करते कि if you have GST bear act और GST rules तो वो आप एक copy download करके आपके वो device पर रखे so that you can keep on referring to the provisions to the sections which I quote and explain उसके साथ pen and paper for taking out important points as a notes for you and headphones, headphones से आपको audio quality एक्छे से सुनाई देगा और इसके साथ कोई घर पे दूसरा डिस्टब भी नहीं होगा तो आप isolation में वो देख सकते हो videos I think spending 30 to 45 minutes in isolation for your own good thing it is definitely possible for all of you उसके चलते इस course में आप क्या-क्या सीखने वाले हो इसका एक just glance हम लोग देखते है तो it is a day-wise divided course, day-wise schedule available है on first day introduction of GST and emergence of the concept of GST उसके बात second day पे concept of supply which is a taxable event in GST third day will be levy, forward charge, reverse charge, rate of tax etc. fourth, fifth and sixth day will be time of supply, place of supply and value of supply we will explain these concepts, seventh day will be input tax credit, eighth day will be registration under GST ninth day will be tax invoice, credit notes and debit notes, very important practical topic day tenth will be accounts and records to be kept under the provisions of GST उसके बात, 11th day पे payment of taxes, 12th day पे offenses and penalties, 13th again a very important and practical topic e-way bill, 14th and 15th days we will discuss current issues in GST जिसमें various controversies जो है, interpretation of law को लेकर और दूसरा जो है, notices जो आ रही है, taxpayers को वो notices and what response should be given to those notices ये 15 days का extensive learning course है मेरे दोस्तों तो अगर आप ये contents go through करोगे पूरी तरीके से तो आपको GST का अच्छा खासा knowledge at the end of this course will be there जिसके बाद हम लोग ने एक और एक चीज इसमें रखी है, जिसको हम लोग बोल रहे है, e-certificate to encourage people to attend this course and to get aware about the GST provisions we are keeping the e-certificate for participation in this particular e-learning course जिसका criteria बोट easy and simple है, there are only three criteria's criteria's one, e-certificate will be issued to only subscribers तो आपको first thing you have to do is to subscribe to this channel criteria number two, watch all 15 videos with full watch time full watch time मतलब क्या, दोस्तों कि very simple, if a single video is of 30 minutes, you have to actually watch the video for 30 minutes ना कि forward करके या बीच-बीच का देखके आपको पूरा 30 minutes का watch time, आपको, you have to make sure that you watch the video for the entire time of the video, back end से हमको वो पूरा data extraction मिल सकता है, तो those who have forwarded the video or maybe have seen bits, have seen the video in bits and pieces may not be getting eligible for the e-certificate, और like all the 15 videos, तो इस database से हम लोग को समझेगा कि actual eligible people for e-certification कौन से कौन से है, उसके साथ आपको एक self declaration बेजना है कि you have performed all three points and यह 3 criteria you have fulfilled to our email address easygst4u at gmail.com तो यह इसकी note कर लें दोस्तों कि इसका email address हमरा है easygst4u at gmail.com यह आपको 15th day पर करना है after finishing all the 15 videos. why should you do this course और कौन करेगा यह course तो different different लोग है जो यह course कर सकता है जैसे की CA firm में काम कर रहे है कौन है तो या तो CA course में enrolled students रहेंगे जो में भी 1st, 2nd या 3rd exam दे रहे है या articleship कर रहे है, दूसरा रहेगा कि who are not pursuing the course of CA but still working with the CA office यह एक category है, दूसरी category है कि accounts department में जो लोग काम कर रहे है जिनका graduation complete हो गया है और जिनको GST का का regular तोर पे करना पड़ता है वो लोग सब रहेंगे, तीसरा ऐसा है कि professionals जो है consultants है या chartered accountants है जो consultancy में है या compliance business में है तो उनके लिए भी यह brushing up of knowledge हो जाएगा या revision of the entire GST law हो जाएगा इसे के साथ दोस्तो जो lemon है जिसको GST के बार में कुछ भी पता नहीं है, if he tries to attend the entire course, I am sure that at the end of the course, he will definitely gain some knowledge about GST. तो at the end of the course, definitely the knowledge base will be expanded, at least 10% boost in the confidence of the participants in this course. उसके साथ logical flow of information पे अच्छा control मिलेगा, इसका मतलब है अगर एका point practical scenario आपके सामने GST का आया, तो immediately आपको कौन सी sections, I don't mean the section, but कौन से आपको GST में law में कहां पे इसको search करना है, कहां पे इसके बारे में पढ़ना है, इसका एक logic दिमाग में set हो जाएगा और clear हो जाएगा और इसके साथ आपको certificate of participation भी मिलेगा, तो यह थे दोस्तों उसके benefits और मैं आपको सबको request करूँगा कि immediately आप subscribe करें हमारे channel को जो Easy GST for you नाम से है, और वेट for the videos to come और उसके बाद you have to follow our channel Easy GST for you for all the updates, I am sure that I will be getting very nice response about this e-learning course because we had received many requests in the past as well and for you this is a free online e-learning course of 15 days 15 video lectures, I wish you all the best for joining this particular course, thank you so much